हेलो गाइस, तो स्वागत है एक और नई वीडियो में आप सभी का। तो ये वीडियो है हैदराबाद वर्सेस केकेआर की। तो शाहरुख खान की टीम अपना तीसरा मतलब कि पहला मैच खेलेगी दूसरे दिन आईपीएल के। मैच होने वाला है कोलकाता में और ये दोनों टीमें जब भी भिड़ती हैं तो भैया क्लैश ऑफ क्या बोलते हैं उसे, टाइटन्स। ये दोनों टीम ही बहुत तगड़ी है, हैदराबाद और केकेआर की। दोनों में आईपीएल के सबसे महंगे प्लेयर मिचेल स्टार्क और पैट कमिंस हैं। तो भैया मैच तो होना है गजब। अब देखते हैं कि इनके बीच में पहले क्या हुआ हुआ है। पिछले 25 मैच जो इनके बीच में खेले गए हैं, 16 जीती है केकेआर, 9 जीती है हैदराबाद। तो भाई लोगों आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि केकेआर का पल्ला कितना भारी रहता है और केकेआर कोलकाता में बहुत कम बार होता है हारती हुई दिखाई देती है। तो भैया सीधा सीधा वेटेज है केकेआर पे, बट एसआरएच अगर आपको नहीं पता है, हैदराबाद सनराइजर हैदराबाद की जो पूरी कैंप है वो अभी साउथ अफ्रीकन लीग में जीत कर आया है, वहाँ पर सनराइजर ही जीती थी। तो भैया बहुत मज़ा आने वाला है। तो गाइस सीधा चलते हैं, आपको बताते हैं क्या होगी इन दोनों की प्लेइंग 11, साथ में पूरा स्क्वाड और सारी चीज़ें आपको बताते हैं। तो भैया भारी कौन पड़ेगा ये तो देखना पड़ेगा, ये लोग आप कमेंट करके बता सकते हैं। जिन्होंने कमेंट नहीं किया बता दो कमेंट में, क्या केकेआर भारी पड़ेगी क्योंकि रिंकू सिंह खेल रहा है उधर से, या फिर अपना पैट कमिंस का जलवा चलेगा और एसआरएच भारी पड़ेगी। तो भाई जल्दी से कमेंट कर दो और लाइक दबा दो। चलते हैं सीधा टीमों के ऊपर और आपको बताते हैं कि क्या हो सकती है केकेआर के इंडियन प्लेयर्स की टीम। तो भैया ये 10 इंडियन प्लेयर्स जो कि मुझे लगता है इनमें से ही 7 प्लेयर्स खेलने वाले हैं। देखो भैया सीधी सी बात बता रहा हूं, श्रेयस अय्यर, रिंकू सिंह, एन राणा, वी अय्यर, ये 4 बंदे तो कहीं नहीं जाने वाले, ये 4 तो खेलेंगे ही खेलेंगे। उसके बाद पांचवा बंदा वी चक्रवर्ती, छठा बंदा सुयश शर्मा, ये हमेशा खेलता है, ये आपको इंपैक्ट प्लेयर की तरह दिखाई देता है, ये तो कंफर्म पिक है। अब इन चारों में से M Pandey, A Sudhakar, H Rana और वी अरोड़ा, इसमें से एच राणा के खेलने के चांस ज्यादा हैं, तो ये हो गया इनका सातवां पिक। और अगर इंपैक्ट प्लेयर इंडियन होगा तो 8 इंडियन होने चाहिए, तो एम पांडे, ए सुधाकर और वी अरोड़ा में से कोई एक बंदा, जो कि वी अरोड़ा पिछली बार खेला था, उसके चांस ज्यादा रहेंगे। तो भैया टीम बहुत सॉलिड लग रही है, इंडियन प्लेयर्स इनके पास काफी सॉलिड रहते हैं हमेशा।
अब बात करते हैं जो बेंच पे इंडियन प्लेयर्स हैं, के श्रीकर भरत खेलने का चांस बहुत कम है, ए रघुवनत, आर सिंह और एस हुसैन, इनमें से किसी का भी खेलने का चांस बहुत ज़्यादा कम रहने वाला है। अब बात करते हैं इनके फॉरेन प्लेयर्स की। भैया देखो, इनके फॉरेन प्लेयर्स में है जलवा। क्यों जलवा है वो भी बता देता हूं, क्योंकि इनके फॉरेन प्लेयर्स में है मिचेल स्टार्क जो बहुत महंगा बिका है आईपीएल में, ए रसल, एस नारायण और कीपर भी फॉरेन प्लेयर में से एक होगा, या तो पी सॉल्ट या आर गुरबाज। पहले आर गुरबाज को खिलाना चाहिए, फिर अगर वो फेल होगा तो पी सॉल्ट खेलेगा। एस रदरफोर्ड का थोड़ा कम चांस है खेलने का, ए रसल और एस नारायण ये दो खेलेंगे ही खेलेंगे, ये दो पक्का है। उसके बाद एम स्टार्क पक्का है। मिचेल स्टार्क, ए रसल और एस नारायण कहीं नहीं जाने वाले गाइस, तो ये तीन ऑलराउंडर पक्का है। और चौथा होगा गुरबाज या सॉल्ट में से एक। रदरफोर्ड, चमीरा और मुजीबुर रहमान को शायद बैठना पड़े। मुजीबुर रहमान को जिस जिस दिन चांस मिलेगा उस दिन सुनील नारायण नहीं खेलेगा। अब बात करते हैं कि इनकी प्लेइंग 11 किस तरह दिखाई दे सकती है। आर गुरबाज, चार इंडियन बैट्समैन, उसके बाद A Russell, S Narine, M Starc, A Chakra V Chakravarthy, H Rana, Suyash Sharma impact player और एक वैभव अरोड़ा आपको खेलता हुआ दिखाई दे सकता है। इनकी टीम बहुत ही साफ है। आर गुरबाज की जगह पी सॉल्ट, एस नारायण की जगह मुजीबुर रहमान, यही चेंजेस आप एक्सपेक्ट करो। अब बात करते हैं हैदराबाद। तो भाई लोगों लाइक और कमेंट ठोकते जाना, जिन्होंने नहीं ठोका है। अब हैदराबाद की टीम आने वाली है, बहुत मजा आने वाला है। भैया इन नौ बंदों में से सात बंदे खेलने वाले हैं। मोस्ट प्रोबेबली मुझे लग रहा है कि इंपैक्ट प्लेयर या तो टी नटराजन होगा या फिर कोई एक बैट्समैन। पिछली बार मयंक अग्रवाल या अभिषेक शर्मा को कई बार इंपैक्ट प्लेयर के रूप में देखा गया है। त्रिपाठी भी कभी कभार इंपैक्ट प्लेयर बन जाता है। ए शर्मा बॉलिंग करता है, इसलिए उसके चांस थोड़े कम रहते हैं इंपैक्ट प्लेयर बनने के। आप लोग ये देख सकते हैं कि आठ प्लेयर, इन नौ में से आठ प्लेयर हो सकते हैं कि अगर इंडियन प्लेयर ही इंपैक्ट प्लेयर होता है तो आठ इनमें से खेलेंगे। हो सकता है मयंक अग्रवाल को चांस ना मिले, अगर मयंक अग्रवाल को चांस मिलेगा तो किसी और को चांस, उमरान मलिक को चांस ना मिले। अब इनके बेंच पे कितने बंदे हैं भैया? इनके बेंच में जो आपको बंदे दिख रहे हैं, A Singh, U Yadav, S Ahmed, K Nitish, S Singh, J Unadkat, A Singh और जे सुब्रमण्यम, इसमें से सिर्फ एक ही बंदा लगता है जो खेलेगा, मुझे लग रहा है जे उनादकट। उनादकट के उना, उनादकट के सबसे ज्यादा चांस है क्योंकि वो बॉलिंग करता है, लेफ्ट आर्म बॉलर है, काफी ज्यादा विकेटें लेता है और ये बंदा इंपैक्ट प्लेयर के रूप में खेलता हुआ दिखाई दे सकता है। अब इनके फॉरेन प्लेयर्स की बात करते हैं। इनके फॉरेन प्लेयर्स बहुत ही इंटरेस्टिंग है गाइस। सबसे अच्छे फॉरेन प्लेयर्स मुझे इसी टीम के लगते हैं क्योंकि इनकी टीम में स्वैग है। H Klaasen, A Markram, M Jansen, ये तीन बंदे भैया ये नहीं खेलेंगे सनराइजर हैदराबाद में तो टीम अधूरी सी लगेगी। इन तीनों का खेलना तो बहुत जरूरी है। और पैट कमिंस भैया अगर ये चार बंदे खेल गए तो बाकी चार फॉरेन प्लेयर्स को तो बैठना पड़ेगा। अब रिप्लेसमेंट कैसे होगी? अगर स्पिनर्स की पिच है, अगर लगता है स्पिनर फ्रेंडली पिच है तो पैट कमिंस या मार्को यानसन में से किसी एक को बैठकर हसरंगा को लिया जाएगा। अगर बैटर की कमी लगेगी तो हो सकता है मार्करम को एक दो मैच के लिए रेस्ट मिले, तब ट्रेविस हेड आ जाए। बहुत कम चांस है भैया इस टीम में कि भैया Glenn Phillips, T Head, Hasaranga और फरूकी में से किसी एक को चांस मिले। मार्करम इंजर्ड होगा तो फिलिप्स को चांस मिलेगा, यानसन अगर इंजर्ड हुआ तो हसरंगा को चांस मिलेगा। बहुत ज़्यादा टाइट रहनी है सिचुएशन। क्लासन तो खेलेगा ही खेलेगा, सबसे बड़ा इंपैक्ट इंपैक्ट वाला प्लेयर है। तो भाई लोगों इस स्क्वाड में मेरे को लगता है कुछ फॉरेन प्लेयर्स को चांस नहीं मिलेगा और उस वजह से उनका वेस्टेज हो सकता है। बट देखते हैं क्या होता है गाइस। अब देखते हैं इनकी प्लेइंग 11 क्या हो सकती है गाइस। मोस्ट प्रोबेबली मुझे लगता है ये 10 प्लेयर तो खेलेंगे खेलेंगे। एम अग्रवाल का थोड़ा बहुत डाउटफुल हो सकता है, बट ये 10 प्लेयर तो मुझे लगता है खेलते हुए दिखने चाहिए ही चाहिए। इसके अंदर चार फॉरेन प्लेयर्स आपको दिख रहे हैं। टीम बता देता हूं, H Klaasen, M Agarwal, R Tripathi, A Sharma, A Markram, M Jansen, M W Sundar, Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar, Markande. हो सकता है इसमें समाद, अब्दुल समाद को जगह मिलेगी तो हो जाएंगे पूरे 11 प्लेयर। 12वां प्लेयर फिर एक इंपैक्ट प्लेयर रहेगा, बॉलर होगा तो फिर टी नटराजन होगा, और अगर बैट्समैन होगा तो फिर वो देखेंगे कौन सी लाइनअप में कौन सा इंडियन प्लेयर फिट हो सकता है। फॉरेन प्लेयर तो नहीं होगा most probably, but Indian player हो सकता है। तो गाइज ये रहने वाला है इनका स्क्वाड। मुझे तो इनका स्क्वाड भी पसंद है, बट केकेआर का पल्ला फिर भी थोड़ा भारी है क्योंकि उनके इंडियन बैटर्स इनके इंडियन बैटर से ज़्यादा अच्छे हैं। मोस्ट प्रोबेबली तो डिसीजन इंडियन बैटर्स पे ही आना है। तो देखते हैं गाइस क्या होता है। तो गाइस मैंने आपको बता दिया है सारी चीज़ें। अब आते हैं आपके ऊपर, आपको क्या लगता है कौन जीतेगा, केकेआर या फिर एसआरएच? जिसको जो लगता है कमेंट सेक्शन में बता दो, जल्दी से लाइक और कमेंट कर दो और मुझे बताओ कि भैया कौन जीतेगा और कौन मारेगा, इनमें से बनेगा most valuable player MVP. Chat में लिख के बता दो गाइस, क्या वो पैट कमिंस होगा या मिचेल स्टार्क होगा या एडियन मार्करम होगा या फिर रिंकू सिंह होगा। जो जिसको सपोर्ट करता है चैट में लिखकर बता दे। हम आपका वेट करेंगे चैट में, आपका क्या आंसर होता है हम चैट में आपका वेट करेंगे। तो जल्दी से चैट कर दीजिए guys. Thank you, thanks a lot, bye bye and take care. But जाने से पहले एक बात तो करना भूल ही गया, प्राइम मेंबरशिप की बात करना भूल गया गाइस, आपको ऊपर एक लिंक आएगा, उस पर जाकर देख सकते हैं हमारी प्राइम मेंबरशिप है। हम प्राइम मेंबरशिप देते हैं आईपीएल की, फुल प्राइम, फुल आईपीएल की प्राइम मेंबरशिप है, 20 दिन के आईपीएल की प्राइम मेंबरशिप है, 10 दिन का पैकेज है। तो जो पैकेज आपको अच्छा लगता है वो पैकेज लीजिए। मेरा नंबर है seven eight three eight double one six three eight two, आप इस पे कॉन्टैक्ट कीजिए, मैं आपको एक वीडियो दे दूंगा, वीडियो को देखें, उसमें सब कुछ बता रखा है कि आईपीएल में आपको क्या-क्या टीम मिलेगी, कैसे टीम मिलेगी, ट्रम्प कार्ड मिलेंगे और आपको कैसे यूज करने हैं। विनिंग की गारंटी हमारी नहीं होती, बट अच्छी से अच्छी टीम बनाने में हम आपकी हेल्प करेंगे। Thank you guys, bye bye and take care.